Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं SAIL OCTT examinations के लिए Skill Test या इंटरव्यू के बारे में। ये वीडियो जो है मेरा लास्ट वीडियो है SAIL OCTT examinations के Skill Test या इंटरव्यू guidance से प्रोग्राम से रिलेटेड है। तो आज के इस वीडियो में ही मैं अपना Last message भी देने वाला हूं, जितने भी बच्चे देने के लिए जा रहे हैं Skill Test examinations, और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक भी जितने भी बच्चे जा रहे हैं। लेकिन क्या-क्या हम लोगों ने सीखा और क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कौन-कौन सी बातों का SAIL OCTT examinations में, इसके बारे में आज के इस वीडियो में आप सभी के साथ लास्ट बार सभी चीज़ों को रिवाइज करके बातें कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, सेल एग्जामिनेशंस का preparation SK tutorial YouTube channel पे होता है। हमारे ऐप पे पेड क्लासेस चलते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चों ने इनरोलमेंट ली थी, जिसमें से कि हमारे SK_TUTORIAL से टोटल जो है 13 स्टूडेंट का रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई हुआ था। लेकिन अभी कुछ बच्चे इंटरव्यू guidance प्रोग्राम में भी इनरोलमेंट लिए हैं, जो कि हमारे बैच में नहीं पढ़ रहे थे, डायरेक्टली यूट्यूब को सिर्फ फॉलो कर रहे थे। तो वहां से भी कुछ बच्चों का होने का पॉसिबिलिटी है। देखते हैं कितने बच्चे सेलेक्ट होते हैं। हालांकि नंबर्स डजेंट मैटर कितने सेलेक्ट होते हैं, ठीक है, वो एक सेकेंडरी चीज़ें हैं, लेकिन जितना ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्शंस होगा उतना मुझे खुशी होगी। तो आते हैं टू द पॉइंट। सिलेक्शंस होने के लिए एक अच्छे गुरु का होना, एक अच्छे मार्गदर्शक का होना जरूरी है। और मैं कोशिश कर रहा हूँ आपका सीनियर होने के नाते कि मैं आपको सही से गाइड कर सकूं, आपको सही मार्गदर्शन दे सकूं, ताकि आपका सिलेक्शंस के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके। ये वीडियोज यूट्यूब पे भी और ऐप पे भी अपलोड हो जाएंगे। तो ऐप पे अगर देख रहे हैं तो ऐप वाले बच्चे जो भी डाउट, क्वेश्चन, कन्फ्यूजन्स अगर आपके पास रह गए हैं तो वो आप लोग चैट सेक्शंस में पूछ सकते हैं, और यूट्यूब वाले बच्चे इस वीडियोस के comment सेक्शंस में पूछ सकते हैं। हम लोगों ने Skill Test एग्जामिनेशन से रिलेटेड हर एक क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश की और सभी के आंसर्स को हमने डिटेल में बताया है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं हमारे पेड बैच के क्लासेस को, तो आप लोग जब SK_TUTORIAL ऐप को डाउनलोड करेंगे गूगल प्ले स्टोर से, तो आप लोग जब SAIL OCTT skill test interview guidance batch में जब इनरोलमेंट लेंगे तो आपको ये सभी कंटेंट देखने को मिलेंगे। ये पहला कंटेंट है इंट्रोडक्शंस, यानी कि हमने इंट्रोडक्शंस में बताया है कि किस तरह से होते हैं Skill Test और बेसिकली इंटरव्यू और कोर्स के बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन दिया है। इसके बाद हमने इस इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम वाले बैच में all information about skill test और इंटरव्यू के बारे में बहुत ही आसान भाषा में, बहुत ही डिटेल में हमने बताया है। इस वजह से ये वीडियो जो है 26 मिनट का लगभग में है, 26 मिनट का यानी आधा घंटा का ये वीडियो है अप्रॉक्स में। मैंने बताया है कि किस तरह से आपको जो इंट्रोडक्शंस होते हैं उसमें आपको किस तरह से अपना इंट्रोडक्शन देना चाहिए, how to introduce yourself. इसके बाद कुछ बच्चों के रिक्वेस्ट आ रहे थे सर हिंदी में कैसे अपना इंट्रोडक्शन दें उसको भी बताइए, तो वो भी मैंने बताया है। ऑल और information about document verifications, document verifications के बारे में भी मैंने अच्छे से क्लियरली बताया है यहाँ पे कि कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और कैसे होते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, हर चीज़ों के बारे में इस वीडियोज में मैंने कवर की है। इसके बाद all information about skill test हमने सारा दे दिया है। अब बच्चों के मन में जो क्वेश्चंस आ सकते हैं, आप सभी दोस्तों के मन में जो क्वेश्चंस आ सकते हैं, चाहे वो पेड वाले बच्चे हो या यूट्यूब पे देख रहे हैं बच्चे, वो सोच रहे होंगे कि sir branch wise important questions बता दीजिए Skill Test एग्जामिनेशंस के लिए। देखिए प्यारे बच्चों, इसके लिए कोई एक फिक्स्ड क्वेश्चंस पैटर्न या क्वेश्चंस नहीं हो सकता है। मैं बार-बार आपको एक आइडिया जरूर दे रहा हूं कि हाँ, बेसिक का जो आपके क्वेश्चंस होते हैं आपके ब्रांच से रिलेटेड वही पूछेंगे। बहुत ज़्यादा ये एग्जामिनेशंस टफ नहीं है और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और डेप्थ में नहीं पूछते हैं क्वेश्चंस को। ये मैं बार-बार आपको बताता हूं और बता रहा हूं अभी भी, क्योंकि प्यारे बच्चों ये तो आपको एक ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनी बनाएंगे, पहला बात। दूसरा बात, जो भी आपका इंटरव्यू लेंगे एक मेंबर सीनियर रहते हैं या दो मेंबर, ये सेंटर टू सेंटर वेरी कर सकता है। बाद में की जो रहते हैं वो नॉर्मल टेक्नीशियन टाइप के स्टाफ रहते हैं या फिर वर्कशॉप में काम करने वाले स्टाफ में भी रहते होंगे कुछ इस तरह का। तो बहुत डेप्थ नॉलेज कह सकते हैं वो नहीं चेक करते हैं आपका, और बहुत डेप्थ में वो क्वेश्चंस पूछते भी नहीं है। तो इसीलिए अगर आपका ब्रांच जो भी है, सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो घबराइए मत। आप अपने ब्रांच से रिलेटेड बेसिक क्वेश्चन को प्रिपरेशन कर का प्रिपरेशन कर लीजिए अच्छे से और उसी को रिवाइज करिए, और जो होगा सब अच्छा होगा। इस एनर्जी के साथ आप बेसिकली अपने आप को पॉजिटिव रखिए और जो भी बेसिक क्वेश्चंस है हमने अपने सेल इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में कवर करने की कोशिश की है। साथ ही साथ Skill Test जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच वाले बच्चे होंगे उसके लिए हमने टोटल ये पीडीएफ को अपलोड कर दिया है हमारे ऐप पे, जो भी बच्चे चाहते हैं इस पूरा पीडीएफ को देखने के लिए। तो इलेक्ट्रिकल वाले से इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स वाले से इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट के वाले से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते हैं वो लोग, तो हमने ये पीडीएफ को अपलोड कर दिया है।
डिटेल में ये पीडीएफ है, इस पीडीएफ को आप लोग हमारे SK_TUTORIAL ऐप से पेड बैच में इनरोलमेंट लेने के बाद ही आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोग अगर लेना चाहते हैं तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, अदरवाइज आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये है, और भी जो है बेसिकली जो इम्पोर्टेंट मुझे लगेंगे तो मैं होगा तो और अपलोड, अपलोड कर दूंगा, अगर नहीं लगा तो उतना रिलीवेंस नहीं लगेगा तो मैं नहीं करूंगा। तो आप अपने अकॉर्डिंगली देख लीजिए। तो मेरे साइड से जो है SAIL OCTT examinations के लिए आपका जितना एक गाइडेंस मिलना चाहिए आपको इस एग्जामिनेशंस के प्रिपरेशंस करने के लिए, वो हमने अपने तरफ से पू-, पूरी तरह से कोशिश की है कि आपका अच्छे से गाइडेंस मिल सके आपका SAIL OCTT examinations के लिए और, उम, Skill Test के लिए। तो Skill Test में जैसा कि मैंने बताया कि एक बेसिक सिंपल सा इंटरव्यू होगा, इसके बाद आपका Skill Test में अलग-अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट दिखाए जाएंगे या वर्कशॉप लैब में आपको भेजे जाएंगे और वहाँ पे आपको बोले जाएंगे कि ये आइडेंटिफाई करिए ये अपना वाला कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, क्या मेजर करते हैं, राइट। तो ये सभी चीज़ें, तो ये सब हो गया आपका बेसिक बेसिक सा बेसिक इन्फॉर्मेशंस। अभी आप देख रहे हैं कि मैं हूँ सेल के ऑफिशियल वेबसाइट पे और ये जो वेबसाइट है इसमें कुछ कुछ डायग्राम है आपके सेल का, जहाँ भी आप काम करेंगे कुछ इस तरह के आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे आ, सीन, और बहुत ही अच्छा होता है। सेल राउरकेला का टाउनशिप जो है बहुत ही अच्छा है, शानदार है। अगर आप लोग का सिलेक्शन हो जाता है, ज्वाइन करेंगे तो बहुत ही इंजॉय करेंगे। और अगर इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो और भी बातें हैं, हो सकता है कोई बच्चों को वो बहुत सारी बातें हैं सेल से रिलेटेड, वो हम लोग बाद में बात करेंगे दूसरे वीडियोस में। अभी फ़िलहाल जो है आप लोगों का SAIL OCTT examinations का Skill Test है, तो आप सभी लोग अपना अच्छे से इंट्रोडक्शन, अपना Skill Test के बारे में नॉलेज, साथ ही साथ कॉन्फिडेंस और अपना जितने भी डॉक्यूमेंट हैं सबको अच्छे से रेडी कर लीजिए और पॉजिटिव रहिए, डर नहीं रखिए मन में और कॉन्फिडेंस के साथ आप लोग जाइए, Skill Test एग्जामिनेशंस को दीजिए और Skill Test एग्जामिनेशन से सब जब दे करके आ जाएंगे, इस वीडियोस के comment सेक्शंस में बताइएगा क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे, किसी भी तरह का सजेशन और किसी भी तरह का क्वेश्चंस है, डाउट है, तो आप लोग इस SK_TUTORIAL के यूट्यूब के वीडियोस, वीडियोस के comment सेक्शन में लेकर के पूछ सकते हैं। उम्मीद करते हैं सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन रह गया है तो पूछ लीजिएगा चैट सेक्शंस में। और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस के नोटिफिकेशंस को पाने के लिए।
और हमारे जो पेड बैच वाले बच्चे हैं SK_TUTORIAL ऐप पे, उनको अगर किसी भी तरह का डाउट है, क्वेश्चन है, कंफ्यूजन है, तो आप लोग ऐप के चैट सेक्शंस में लिख करके भेज दीजिएगा। अगर मुझे लगेगा वो टॉपिक रिलीवेंट है तो मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगा कि उस पर वीडियो बनाऊं। लेकिन ब्रांच वाइज Skill Test के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कुछ बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा था, तो मैं इसके फेवर में नहीं हूं, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो दूंगा ज़रूरी नहीं है वही आएंगे। मैंने एक डोमेन और एक आइडिया बता दिया है कि आपको किस एरिया पे रिवीजन करनी चाहिए। अपने ब्रांच से रिलेटेड बेसिक क्वेश्चंस को प्रिपेयर करिए। बेसिक आपके ब्रांच से रिलेटेड, जैसे आपका सिविल ब्रांच है तो सिविल ब्रांच में ट्रेपॉइड स्टैंड, सिविल ब्रांच में थियोडोलाइट, सिविल ब्रांच में सर्विंग मेजरमेंट में जो यूज होने वाले इंस्ट्रूमेंट हैं, मेजरमेंट हैं, वो सब के बारे में इंफॉर्मेशन, अपने सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट, ये सब चीज़ों के बारे में आपको आइडिया रखनी चाहिए। और वो एक्सपेक्ट भी करते हैं आपसे कि you should have the idea because you are an engineer, तो इस वजह से आपको आइडिया होनी चाहिए। उसी तरह से अपने अलग-अलग ब्रांच वाले बच्चे जो है अपना अपना कर लेंगे रेडी। तो उम्मीद करते हैं सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चंस, कंफ्यूजन है तो पूछ लीजिएगा, और अधिक जानकारी के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप सभी को SAIL OCTT examinations के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, अपना बेस्ट करके आइएगा। और जैसे ही रिजल्ट आता है इसके बाद SK_TUTORIAL पे SAIL OCTT इस रिक्रूटमेंट का रिजल्ट वाला वीडियोस लेकर के ही अब मैं आने का कोशिश करूंगा। अगर आप सभी का कोई इम्पॉर्टेंट टॉपिक वीडियोस, टॉपिक पे वीडियोस का डिमांड नहीं रहा इस बीच में और मुझे भी वो टॉपिक रिलीवेंट नहीं लगा, तो अब सीधा मिलेंगे हम लोग रिजल्ट वाले वीडियोस में। इसके बाद अभी फ़िलहाल SAIL OCTT examination से रिलेटेड वीडियोस नहीं आएंगे, अब दूसरे एग्जामिनेशन सबके भी वीडियोस यूट्यूब पे आएंगे। लेकिन अगर आप लोगों को लगेगा कोई क्वेश्चंस है, कोई डाउट है और वो मुझे रिलीवेंट लगेगा SAIL OCTT examination से रिलेटेड, तो मैं कोशिश करूंगा वीडियोस को बना देने का जो इम्पॉर्टेंट होंगे, जो आपको जाननी चाहिए SAIL OCTT examination के पहले। तो रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही, मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।